ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। आज मैं आपको बैसाख मास के चौदहवें अध्याय की कथा बता रहा हूँ। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। मैं Hariom sharma आज आपको बैसाख मास के चौदहवें अध्याय की कथा विस्तार से समझा रहा हूँ। आप कथा को पूरा सुने। मिथिलापुरी नरेश कहने लगे कि हे ऋषिवर, बैसाख मास में छत्रदान का इतना महत्व है, ये सुनकर के मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ कि इतना महत्व है सिर्फ एक छत्रदान करने से। राजा हेमकांत ने ऋषि की, मूर्छित ऋषि की सिर्फ पत्तों के द्वारा छाया की और उनको पानी पिलाया, जिससे उनके इतने बड़े पाप नष्ट हो गए। बैसाख मास के धर्म अति सुलभ हैं और ऐसे अनेकों पुण्यों के देने वाले हैं जो भगवान को प्रसन्न करते हैं और तत्काल ही धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष देने वाले हैं। परंतु ऐसे वेदानुकूल धर्म भी संसार में ज्ञात नहीं है। अनेक प्रकार के राजसी धर्म और तामसी धर्म ही इस संसार में विख्यात हैं। इसका क्या कारण है? श्रुतदेव ऋषि कहने लगे कि हे राजन, संसार में भोगों की इच्छा करने वाले मनुष्य अधिक संख्या में हैं, इसलिए रजोगुण और तमोगुण अधिकांश में पाया जाता है। बहुत थोड़े मनुष्य ऐसे हैं जो मोक्ष प्राप्ति के लिए साधना करते हैं, अतः वह बहुत ही कठिनता से मिलते हैं। मोक्ष धर्म क्योंकि इच्छा रहित है, इस कारण इससे लौकिक और परलौकिक सुख के साधन हैं। वैष्णवी माया से मोहित होकर मनुष्य इसको समझता नहीं है। जैसे आधिपत्य के प्राप्त होने पर मनुष्य के मनोरथ पूर्ण होते हैं, परंतु बैसाख मास के सब धर्म सात्विकों के लिए कहे जाते हैं और यदि तमोगुणियों का धर्म है, इस पर एक पुरातन इतिहास कहता हूँ। इक्ष्वाकु वंश में नृग पुत्र एक बड़ा यशस्वी अक्रोधी ब्राह्मणों का मान करने वाला राजा हुआ। यानी इक्ष्वाकु वंश में नृग नामक राजा हुआ। एक दिन वह शिकार खेलता हुआ वशिष्ठ ऋषि के आश्रम में जा पहुंचा। वहां पर उसने देखा कि आश्रम में मार्ग में वशिष्ठ जी के शिष्यों ने कहीं प्याऊ लगा रखी है, कहीं छाया कर रखी है, कहीं बावड़ी साफ करवा रहे हैं, कहीं बैठे हुए लोगों पर पंखा हवा रहे हैं, कहीं सुगंधित वस्तुएं और फल बांट रहे हैं, कहीं मध्यम के समय छत्री दान कर रहे हैं, सायकाल को पीने की वस्तुएं दे रहे हैं। राजा ने उनसे पूछा कि तुम कौन हो और क्या कर रहे हैं? उन्होंने उत्तर दिया, हम महर्षि वशिष्ठ के शिष्य हैं और उन्हीं की आज्ञा से वैशाख मास के धर्मों का पालन कर रहे हैं। राजा ने फिर पूछा कि इन धर्मों को करने से कौन सा देवता प्रसन्न होता है और क्या फल मिलता है? वह कहने लगे कि राजन, हम अपने गुरु की आज्ञा से यह सब कर रहे हैं, हमको बताने का अवकाश नहीं, अतः आप हमारे गुरु के पास जाकर के पूछ सकते हैं। शिष्यों की बात सुनकर वह महायशस्वी राजा संपूर्ण धर्मों के तत्वों को जानने वाले श्री वशिष्ठ जी के आश्रम की तरफ चल दिए। उनका आश्रम विद्या और योग का स्थान था। राजा को अपने आश्रम में आया देख ऋषि ने अत्यंत प्रसन्नचित्त होकर साथियों के सहित राजा का अतिथि सत्कार किया। राजा बड़ी प्रसन्नता और नम्रता पूर्वक बैठकर गुरुजी से पूछने लगा कि गुरुदेव, मैं आखेट से थककर अपने आपके आश्रम की तरफ आ गया था, तो मैंने देखा आपके शिष्य को बहुत से धर्म कार्यों को देख करते हुए देखा, इसलिए महाराज मेरे मन में बड़ी उत्कंठा उत्पन्न हो रही है कि यह सब धर्म के कार्य करने से क्या फल मिलता है। वशिष्ठ जी कहने लगे कि जो सब धर्मों को छोड़कर विषयासक्त हो जाता है, वह भी यदि प्रातःकाल वैशाख का स्नान करे तो भगवान का प्रिय हो जाता है। जिसने धर्म के सब कार्य संगोपाम किए हों किंतु वैशाख का आदर न किया हो तो भगवान उनसे दूर ही रहते हैं। जिसने वैशाख पास बिना दान तथा स्नान को खो दिया, वह इस कर्म में चांडाल की योनि में जन्म लेता है। यानी जो वैशाख के महीने में कोई भी कर्म नहीं करता उसे नीच योनि में जाना पड़ता है। वैशाख मास में जितने विधिवत भगवान की आराधना की, भगवान उसी से प्रसन्न हो जाते हैं और उसी की मनोकामना पूरी करते हैं। जो भक्ति और श्रद्धा से भगवान का थोड़ा भी पूजन करता है वह उसी से प्रसन्न हो जाते हैं। अधिक धन अथवा अधिक परिश्रम वह नहीं देखते। वैशाख मास के धर्म अति सुगम है तथा भगवान को प्रसन्न करने के लिए उनमें श्रम भी थोड़ा और व्यय भी अधिक नहीं करना पड़ता। इसलिए जो वैशाख के धर्मों को नहीं करता वह अश्वमेघ दंडनीय है। इस प्रकार ऋषि ने राजा को सब शास्त्रों के वैशाख धर्म समझाए। तब राजा सब धर्मों को सुनकर तथा यथोचित गुरु की पूजा करके अपने घर चला गया और घर पहुंचकर वैशाख मास के सभी धर्मों का पालन करने लगा।
वैशाख मास में जो थोड़े से परिश्रम से ही साधु संतों की, सत्पुरुषों की, राहगीरों की सेवा करते हैं, प्यासों को पानी पिलाते हैं, भूखों को अन्न देते हैं, भगवान उनसे शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। वैशाख मास में किया गया थोड़ा सा भी भगवान की पूजा और दान इंसान के जाने अनजाने में किए गए सारे पापों को नष्ट कर देता है। जो लोग वैशाख में जूता दान करते हैं, छत्र दान करते हैं, अन्न दान करते हैं, जल दान करते हैं, प्याऊ लगवाते हैं, गंगा स्नान करते हैं और भगवान विष्णु का पूजन करते हैं, हे राजन, उनके पुण्यों को कोई नहीं कह सकता। उनके पुण्यों को कहने में चित्रगुप्त भी असमर्थ हो जाते हैं। जो लोग वैशाख मास में जल दान करते हैं, अन्न दान करते हैं, उनको पुत्र, धन, सुख, समृद्धि, हर सुख प्राप्त होता है। वैशाख मास का इतना पवित्र महत्व है। जो लोग वैशाख में ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते हैं, हवन करते हैं, उनके कई जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। बोल वैशाख महात्म की जय।